टीम इंडिया के स्टार all-rounder Hardik Pandya इस समय भारतीय टीम से दूर हैं। पीठ की सर्जरी के बाद से वे टीम इंडिया में वापसी नहीं कर पा रहे हैं। उन्हें न्यूजीलैंड दौरे के लिए भी टीम का हिस्सा नहीं बनाया गया। उम्मीद करते हैं कि पंड्या जल्द से जल्द फिट होकर दोबारा मैदान में वापसी करते हुए नजर आएं। मैदान से दूर होने के बावजूद भी पंड्या सुर्खियों में बने रहते हैं। इस साल की शुरुआत में अपनी गर्लफ्रेंड नताशा के साथ सगाई कर उन्होंने सभी को हैरान कर दिया था। वहीं अब वे अपने इंटरव्यू के दौरान कई राज खोल रहे हैं। पंड्या का एक इंटरव्यू इस समय छाया हुआ है, जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने क्रिकेट के किन दिग्गज खिलाड़ियों से क्या सीखा है। पंड्या ने एम एस धोनी और राहुल द्रविड़ से सीखी हुई बातों के बारे में बताया। पंड्या ने धोनी के बारे में कहा, उन्होंने एक बार मुझसे कहा था, अगर आप खुद के दबाव से निकलना चाहते हैं तो स्कोर बोर्ड के स्कोर को देखना बंद कर दें। टीम को हमेशा खुद से आगे रखो और आप कभी दबाव महसूस नहीं करेंगे। ईमानदारी से कहूं तो मैंने तब से वैसा दबाव महसूस नहीं किया जैसा मैं पहले करता था। पंड्या ने राहुल द्रविड़ के बारे में कहा, मैंने वास्तव में राहुल द्रविड़ से एक चीज़ सीखनी शुरू की थी। मैंने सही गेंद को चुनना सीखा था। 2015 वर्ल्ड कप के बाद एक टीम बैठक हुई थी जिसमें जिम्बाब्वे सीरीज़ के लिए चुना गया था। मैं ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए भी नहीं चुना गया था। मेरा आईपीएल खराब रहा था। मुझे बीसीसीआई से फ़ोन आया कि मुझे ऑस्ट्रेलिया जाना पड़ सकता है क्योंकि विजय शंकर को चोट लग गई है। तो मैं एक मीटिंग में गया जिसमें किसी ने कहा कि मैं अपना नेचुरल खेल खेलूंगा। राहुल द्रविड़ इस बात से सहमत नहीं थे और उन्होंने कहा कि नेचुरल खेल जैसी कोई चीज़ नहीं होती। अगर आप स्मार्ट क्रिकेटर बनना चाहते हैं तो आपको परिस्थिति के हिसाब से खेलना पड़ता है। अगर आपका स्कोर 50 पर 5 विकेट है तो आप बैटिंग के लिए जाते हैं और छक्का लगाने की कोशिश करते हुए आउट हो जाते हैं और बाद में यह कहते हैं कि मैं अपना नेचुरल गेम खेल रहा था, तो यह मूर्खता है। नेचुरल जैसा कुछ नहीं होता। क्रिकेट में सब कुछ परिस्थिति के आधार पर होता है। यानी अपने खेल में निखार लाने के लिए हार्दिक पंड्या ने राहुल द्रविड़ और महेंद्र सिंह धोनी से काफ़ी कुछ सीखा है। वैसे हम सभी हार्दिक पंड्या को मैदान में काफ़ी मिस कर रहे हैं। यदि आप भी हार्दिक पंड्या के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको हार्दिक का खेल कैसा लगता है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और क्रिकेट से जुड़ी ऐसी ही ताज़ा जानकारी जल्द से जल्द पाने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें।